नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। बिहार में नीतीश सरकार बड़े पैमाने पर नौकरी और रोजगार देने की बात कर रही है। वहीं दूसरी तरफ national career service N C S portal पर बिहार के बेरोजगारों के रजिस्ट्रेशन कराने की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। दो हज़ार तेईस में यह संख्या सोलह लाख के करीब थी, जो दो हज़ार चौबीस में बढ़कर अठारह लाख से अधिक हो गई है। बिहार के बेरोजगारों में पी एच डी धारी से लेकर कम पढ़े लिखे लोग भी शामिल हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल के आंकड़ों से यह खुलासा हुआ है। विशेषज्ञ कह रहे हैं कि बिहार में बेरोजगारी बड़ी समस्या है। सरकार को कृषि और स्मॉल इंडस्ट्री के क्षेत्र में रोजगार क्रिएट करना होगा। नीतीश सरकार ने दो हज़ार बीस में दस लाख नौकरी और दस लाख रोजगार देने का वादा किया था। tejashwi yadav ने भी नौकरी और रोजगार को बड़ा मुद्दा बनाया था। बिहार सरकार के मंत्री विजय कुमार चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दावा किया था कि पांच लाख से अधिक नौकरियां नीतीश सरकार के कार्यकाल में दी गई है। बारह लाख से अधिक सरकारी नौकरी एक साल में देने वाले हैं। वहीं बीस लाख से अधिक रोजगार दिया जा चुका है और बड़े पैमाने पर बिहार में रोजगार लोगों को मिल रहा है। लेकिन सरकार के दावे से उलट नेशनल करियर पोर्टल पर बिहार के बेरोजगार जिस प्रकार से नौकरी मांग रहे हैं वो चौंकाने वाले हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल में देश भर में एक करोड़ से अधिक वैकेंसी है, जबकि नौकरी मांगने वालों की संख्या सत्तासी लाख ही है। दो हज़ार तेईस में पोर्टल पर केवल चौंतीस लाख इक्यासी हजार नौ सौ चौवालीस नौकरियां ही थी, लेकिन उसमें दो हज़ार चौबीस में दो सौ चौदह फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। नौकरी मांगने वाले बेरोजगारों की संख्या तिरपन फीसदी की वृद्धि हुई है। दो हज़ार तेईस में पाँच लाख पच्चीस हजार सात सौ अड़तालीस बेरोजगारों ने पूरे देश में नौकरी मांगी थी। इस साल ये बढ़कर सतासी लाख बीस हजार नौ सौ हो गया है। पूरे देश के स्तर पर देखें तो पोर्टल पर नौकरियां अधिक हैं, उसके मुकाबले बेरोजगारों की संख्या कम है। जानकार कहते हैं नौकरी मांगने वाले वैसे बेरोजगार की संख्या अधिक है जिनकी जरूरत कंपनियों को नहीं है। अर्थशास्त्री हैं एन के चौधरी, उनका कहना है कि बेरोजगारी बिहार के लिए एक बड़ी समस्या है, सरकार के लिए और राजनीतिक दलों के लिए चैलेंज भी है। एन के चौधरी का कहना है बेरोजगारी उस सेगमेंट से है जो मिडिल क्लास से जुड़ा हुआ है, जो पढ़े लिखे हैं, जो युवा हैं, तो राजनीतिक हलचल मचाने वाला होता है। एन के चौधरी का यह भी कहना है कि बिहार का एजुकेशन सिस्टम रोजगार पैदा करने में सक्षम नहीं है, उसको बेहतर बनाने की जरूरत है। साथ ही जहां खाली पद है सरकार के स्तर पर या फिर निजी स्तर पर, उसे भी तेजी से भरने की आवश्यकता है। बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। एन सिन्हा इंस्टीट्यूट पटना के प्रोफेसर हैं विद्यार्थी विकास, उनका कहना है कि पूरे देश में जॉब की समस्या है। केंद्र सरकार के नेशनल पोर्टल के माध्यम से बिहार के युवा भी अधिक से अधिक रोजगार पाना चाहते हैं, इसलिए वहां रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। बिहार में बेरोजगारी तो लंबे समय से एक बड़ी समस्या रही है। बिहार सरकार को कृषि और स्मॉल इंडस्ट्री में अधिक से अधिक रोजगार कैसे क्रिएट हो, इस पर ध्यान देने की जरूरत है। इसके लिए विशेषज्ञों से बिहार सरकार स्टडी भी करवा सकती है। विद्यार्थी विकास का कहना है क्वालिटी एजुकेशन भी महत्वपूर्ण मायने रखता है। आपको बता दें कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार की ओर से समय समय पर रोजगार मेला लगाया जाता है, जिसमें देश भर की कंपनियां भाग लेती हैं। बेरोजगारों के लिए रोजगार मेले में नौकरी पाने की ये पहली शर्त है कि उन्हें नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। बिहार के श्रम संसाधन विभाग के अनुसार इस साल छत्तीस जिले में रोजगार मेला लगाने का कार्यक्रम तय किया गया। कैमूर और रोहतास में पहले ही रोजगार मेला का आयोजन हो चुका है। रोजगार मेला में बिहार सरकार दस लाख रोजगार देने का लक्ष्य तय कर रखी है। रोजगार मेले में देश भर की कंपनियों को आमंत्रित करने की तैयारी है। बिहार सरकार के भी कई विभागों में खाली पदों पर रोजगार मेले के माध्यम से भरा जाएगा। एन एस सी पोर्टल पर मिलने वाली नौकरियां, उसके बारे में जान लीजिए। इस पोर्टल पर सरकारी नौकरी, private limited job, work from home job, दिव्यांगों के लिए नौकरी, महिलाओं के लिए नौकरी और अन्य प्रकार की नौकरियां मिलती हैं। युवा अपनी कुशल और योग्यता के अनुसार नौकरी खोज सकता है। इस पोर्टल के माध्यम से किसी भी कंपनी के द्वारा निकाली गई रिक्वायरमेंट में अप्लाई कर सकते हैं। इससे करियर सेटलमेंट में मदद मिलती है। इस पोर्टल के माध्यम से स्किल डेवलपमेंट करने के लिए कोर्स भी मिलते हैं। बेरोजगार युवाओं को यहाँ एक अवसर मिल रहा है, वो तेजी से इससे जुड़ रहे हैं। नेशनल करियर सर्विस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कराने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में नेशनल करियर सर्विस पोर्टल यानी W W W dot N C S dot G O V dot in को खोलें। पोर्टल खोलने के बाद राइट साइड में ऊपर क्लिक करें। इसके बाद जॉब सीकर पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद अब रजिस्टर पर क्लिक करें। इसके बाद मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर चेक बटन पर क्लिक करें। इसके बाद अन्य मांगी गई जानकारी दर्ज करें। अब आवश्यक डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी और पासवर्ड ठीक है और पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करें। प्रोफाइल तैयार हो जाने के बाद अपनी प्रोफाइल का प्रिंट आउट निकालें और उसे सुरक्षित रख लें। बिहार में नौकरी और रोजगार पर खूब सियासत हो रही है। tejashwi yadav ने दो हज़ार बीस में बड़ा मुद्दा इसे बनाया। एन डी ए की तरफ से भी नौकरी और रोजगार देने का वादा किया गया। कई विभागों में पिछले तीन सालों में युवाओं को नौकरी दी गई, लेकिन बेरोजगारों की तादाद इतनी तेजी से बढ़ रही है, सरकार की तरफ से नौकरी और रोजगार कम होता जा रहा है। विधानसभा चुनाव दो हज़ार पच्चीस से पहले सरकार कई विभागों में नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर रही है। रोजगार मेला भी लगाने की तैयारी में है। ऐसे में बिहार के बेरोजगारों के लिए एक अवसर भी हो सकता है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।